अजमेर रेलवे स्टेशन पर एक 11 साल की मासूम बच्ची के साथ हुए भ्यावग घटना ने पूरे शहर को जगजोर करक दिया है घटना में एक दरिंदे ने सोती हुई बच्ची को उठा कर रेलवे याड में खड़ी गाड़ी के डिबे में ले जाकर उसके साथ दरिंदगी की पीडिता के परिवार वाले गौालियर एक्स्प्रेस से अपने गाव लोटने के लिए अजमेर आये थे और दरगा जियारत के बार प्लैटफॉर्म पर सो रहे थे इसे दोरान रात के समय आरोपी ने सोती हुई बच्ची को उठाया और उसे याड में खड़ी एक गाड़ी के डिबे मिले गया बच्ची को लहुलुहान हालत में पुलिस ने बरामत किया उसके मूँ, होटो और शरीर के अन्य हिस्तों सहीद गुपतांग पर भी गंभीर चोटो के निशान पाये गए हैं बच्ची को तुरंत जी आरपी थाना पुलिस द्वारा जी एलेन अस्पतान में भरती करवाया गया है जहां इसका उप्चार जारी है पुलिस ने मामले की जांच को घंभीरता से देखते वे आरोपी की तलाश तेज कर दी है जी आरपी थाना पुलिस के अनुसार घटना इस्तल और आसपास के छेतर में लगे सीसी टीवी कैमरों की फुटेज की जांच की जा रही है और जल्द ही आरोपी को पकड़ने की पूरी कोशिश भी की जा रही है रहे थे तो उन्होंने रात को परी बेड़ बज़ेंगे करी जब उनकी जाग हुए उन्होंने अपने बच्टों को समढ़ आतो है तरीक साड़े चार बज़े की तरीक बालिका को एक प्रेंड जो प्लेटफॉर्म नंबर चार से खड़ी थी उसके डब्दे से ज़स्तियाब किया और इस समढ़ में बालिका के साथ मार्कीट भी हुई है तो बालिका का मेडिकल बोर्ड के दोवारा मेडिकल करवाए जा रहा है और अभ्यूक्त के बारे में हमको जो है मैत्पून शुराग लगे हैं उसके लिए मने विशेष्टी में गठिफ कर दी है और शिग्री अभ्यूक्त को जो है दस्तियाब करने के गरिपतार करें